नमस्कार शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर कपिल गौतम, संस्कृत विभाग, मानविकी एवं समाज विज्ञान विद्यापीठ, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। हमने अभी यह जाना कि ब्रह्म शब्द का क्या अर्थ है, आत्म शब्द का क्या अर्थ है, ब्रह्म और आत्मा में क्या संबंध है। साथ ही हमने ये जाना कि लक्षण जो है उस वो किसको कहते हैं, लक्षण के स्वरूप और तटस्थ लक्षण दोनों देखे। साथ ही ब्रह्म पर हमने स्वरूप और तटस्थ लक्षण दोनों को घटित किया। अब हम जानने जा रहे हैं कि निर्गुण ब्रह्म क्या है और सगुण ब्रह्म क्या है, निर्गुण ब्रह्म का स्वरूप क्या है, सगुण ब्रह्म का स्वरूप क्या है। तो पहले हम जानते हैं निर्गुण ब्रह्म। ब्रह्म स्वभावतः निर्गुण है। निर्गुण ब्रह्म के ज्ञान में असमर्थ मुमुक्षुओं के लिए सगुण ब्रह्म का उपदेश किया जाता है। कहने का आशय है कि निर्गुण जब हम कहते हैं, गुण क्या है? गुण तीन प्रकार के हैं, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण। तो ब्रह्म जो है वो स्वभावतः निर्गुण है, अर्थात ब्रह्म सत्व, रज और तम इन तीनों प्रकार के गुणों से रहित है। तो फिर सगुण ब्रह्म क्या है? निर्गुण ब्रह्म ही सगुण ब्रह्म के रूप में आता है, परंतु निर्गुण ब्रह्म के ज्ञान में जो असमर्थ मुमुक्षु होते हैं उनके लिए सगुण ब्रह्म का उपदेश किया जाता है। और साथ ही सगुण ब्रह्म के ज्ञान के लिए निर्गुण ब्रह्म का ज्ञान अपेक्षित माना गया है। जैसे हम कहेंगे दंडधारी पुरुष, अर्थात एक व्यक्ति है जिसके हाथ में डंडा है, तो आपको इन दोनों का अलग-अलग ज्ञान जरूरी है। आपको उसके हाथ में जो दंड है उसका, साथ ही उस व्यक्ति का, इन दोनों का ज्ञान होना जरूरी है। अर्थात दंड और पुरुष दोनों का पृथक पृथक ज्ञान अपेक्षित है, तभी आप इस पूरे शब्द को जान पाएंगे, दंडधारी पुरुष। उसी प्रकार ब्रह्म को यदि अपने को जानना है तो अपने को सगुण ब्रह्म के साथ साथ निर्गुण ब्रह्म को भी जानना पड़ेगा। मैत्रायण्योपनिषद में कहा गया है कि ब्रह्म के दो रूप होते हैं। एक रूप होता है मूर्त, जिसको हम कहते हैं साकार सगुण। दूसरा रूप होता है अमूर्त, जिसको हम कहते हैं निर्गुण निराकार रूप। तो जो मूर्त रूप है वह असत्य है। असत्य का मतलब ऐसा नहीं है कि जो बिल्कुल अनुपयोगी है, नहीं। असत्य का मतलब है कि ये मूल रूप नहीं है। दूसरा है जो अमूर्त रूप है, अर्थात जो निर्गुण है, जो निराकार है, वही सत्य ब्रह्म है। द्वे वाव ब्रह्मणो रूपे मूर्तम चामूर्तम चा अथ यन्मूर्तम तत्सत्यम यद अमूर्तम तत्सत्यम तद्ब्रह्म। यद मूर्तम तत् असत्यम, कि जो मूर्त रूप है, यत मूर्तम जो मूर्त रूप है, जो सगुण रूप है, जो साकार रूप है, तद असत्यम, वह असत्य है, अर्थात वह मूल रूप नहीं है ब्रह्म का। यद मूर्तम यद अमूर्तम तत्सत्यम तद ब्रह्म, कि जो अमूर्त है वही सत्य है, वही ब्रह्म है, वही ब्रह्म का मूल रूप है। अब निर्गुण ब्रह्म जब हम कहते हैं निर्गुण, तो उसमें सत्व, रजस और तम ये तीनों गुण नहीं है। साथ ही जब ये तीनों गुण उसमें नहीं होते हैं तब वह सर्वथा अनिर्देश्य होता है। जब कोई वस्तु निर्गुण होती है तब उसका वाणी के रूप में वर्णन नहीं किया जा सकता। This thing that can not be described through words, कि हम ब्रह्म को जो है वो शब्दों के द्वारा नहीं कह सकते हैं। ब्रह्म का कथन शब्दों के माध्यम से नहीं कहा जा सकता। क्यों? क्योंकि वह निर्गुण है, उसमें सत्व, रज और तम ये गुण नहीं होते हैं। साथ ही कोई भी वस्तु जिसको हमको व्याख्या करनी है तो या तो वो वस्तु जाति होगी, या वह वस्तु गुण होगी, या वह संबंध होगी, या फिर वह क्रिया होगी। तो ब्रह्म जो है वो क्या है? जाति, गुण, संबंध और क्रिया, ये चारों ही नहीं है, इसीलिए उसका वर्णन शब्दों के माध्यम से नहीं किया जा सकता। जाति निर्गुण है, निष्क्रिय है। ब्रह्म क्या है? निर्गुण है, निष्क्रिय है और एक होने के कारण अजाति है, इसीलिए उसका वर्णन शब्दों के माध्यम से नहीं किया जा सकता। जब हम कहते हैं गो, तो गो की जाति है गोत्व, मनुष्य, मनुष्य की जाति है मनुष्यत्व, इसलिए इनका शब्दों के माध्यम से वर्णन किया जा सकता है। इसी प्रकार गुण, नीलम उत्पलम, नीला कमल। अब कमल का गुण क्या है? नीला, इसलिए कमल का वर्णन किया जा सकता है। पर ब्रह्म में गुण है ही नहीं, तो शब्दों के माध्यम से उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। संबंध, जैसे धनवान, तो धन और, और जो धनवान है, धन और धनवान, धन और मनुष्य, इन दोनों के मध्य संबंध है संयोग संबंध, तो इसलिए उसका शब्द के माध्यम से धनवान व्यक्ति का वर्णन किया जा सकता है, परंतु ब्रह्म का वर्णन नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि ब्रह्म में कोई संबंध नहीं है। इसी प्रकार क्रिया, पाचक है, कारक है, पकाने वाला कुक, पकाने वाला जो होता है उसका वर्णन शब्दों से किया जा सकता है क्योंकि क्रिया है। पर ब्रह्म में न तो जाति है, न ब्रह्म में गुण है, न ब्रह्म में संबंध है, न ही ब्रह्म में क्रिया है, इसलिए ब्रह्म का वर्णन नहीं किया जा सकता। अब निर्गुण ब्रह्म का प्रतिपादन किन किन श्रुतियों में किया गया है वह देखते हैं। केनोपनिषद का की यह श्रुति देखिए, न तत्र चक्षुर्गच्छति न वाग गच्छति नो मनो। न तत्र चक्षुर्गच्छति, तत्र उस ब्रह्म में चक्षुर न गच्छति, आंख नहीं जाती, अर्थात आंख के माध्यम से उस ब्रह्म को नहीं देखा जा सकता। न वाग गच्छति, न वाणी वहां तक जा सकती है, नो मन है, ना ही मन वहां जा सकता है। अर्थात उस ब्रह्म में न आंख जा सकती है, न वाणी जा सकती है, न मन जा सकता है, इसलिए ब्रह्म का वर्णन नहीं किया जा सकता। कठोपनिषद की ये और श्रुति देखिए, अशब्दम अस्पर्शम अरूपम अव्ययम, अर्थात जो ब्रह्म शब्द तथा वाणी से परे है, जिसे स्पर्श नहीं किया जा सकता तो जिसे स्पर्श नहीं किया जा सकता और जिसका वाणी के माध्यम से वर्णन नहीं किया जा सकता, उसको हम निर्गुण ब्रह्म कहते हैं। अब प्राणो ही अमना शुभ्रो, मुंडकोपनिषद की श्रुति देखिए कि वह प्राण रहित है, वह मन रहित है तो जो प्राण रहित और जो मन रहित होता है, उसे निर्गुण ब्रह्म कहते हैं। इसी प्रकार मांडुक्योपनिषद की यह श्रुति देखिए, अदृष्टम, अव्यवहार्यम, अग्राह्यम, अलक्षणम, अचिंत्यम, अव्यपदेश्यम। अदृष्टम, जिसे देखा नहीं जा सकता, वह निर्गुण ब्रह्म है। अव्यवहार्यम, अर्थात उसको शब्दों के माध्यम से वर्णन नहीं किया जा सकता। अग्राह्यम, जिसको ग्रहण नहीं किया जा सकता। अलक्षणम, उसका लक्षण नहीं किया जा सकता। अचिंत्यम, उसका चिंतन नहीं किया जा सकता। अव्यपदेश्यम, उसका व्याख्यान नहीं किया जा सकता। वह निर्गुण ब्रह्म है। अशरीरम वावसंतम न प्रिया प्रिय स्पृशत है। छांदोग्य उपनिषद की यह श्रुति है कि शरीर रहित होने के कारण न तो वह प्रिय को स्पर्श करता है, न ही वह अप्रिय को स्पर्श करता है। अर्थात न वो शुभ को स्पर्श करता है, न वो अशुभ को स्पर्श करता है, न वो धर्म को स्पर्श करता है, न वो अधर्म को स्पर्श करता है, न वो लाभ को स्पर्श करता है, न वो हानि को स्पर्श करता है। क्यों? क्योंकि वो शरीर रहित है। निर्गुण ब्रह्म शरीर रहित है। इस प्रकार निर्गुण ब्रह्म की प्रतिपादक श्रुतियाँ हमें उपनिषदों में अनेक उपलब्ध होती है। इसी प्रकार अब हम सगुण ब्रह्म की बात करते हैं। तो जो सगुण ब्रह्म है, वह क्या है? गुण युक्त है। जब हम राम को, कृष्ण को देखते हैं, तब हमको उनके अंदर गुण दिखाई देते हैं। क्यों? सत्व, रजस और तमस ये तीनों गुणों से युक्त होने पर ब्रह्म सगुण कहा जाता है। निर्गुण ब्रह्म ही सगुण होता है। जो ईश्वर का मूर्त या साकार रूप है, उसी को हम सगुण रूप कहते हैं। जो निर्गुण ब्रह्म है, वो सगुण ब्रह्म के रूप में अभिव्यक्त होता है। माया में प्रतिबिंबित होने वाला चिदात्मा उस माया को अपने वशीभूत करके सर्वज्ञ ईश्वर बन जाता है। अर्थात जो निर्गुण ब्रह्म है, वह क्या करता है? वह माया में प्रतिबिंबित होता है। तो जब वह माया में प्रतिबिंबित होता है, तब ईश्वर बन जाता है। जब वही निर्गुण ब्रह्म अज्ञान में, अविद्या में प्रतिबिंबित होता है, तब जीव बन जाता है। तो इस प्रकार निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म बन जाता है। पंचदशी में विद्यारण्य मुनि ने कहा है, माया बिंबो वशीकृत्य ताम शात सर्वज्ञ ईश्वर है। कि माया रूपी जो अपना बिंब है, वो उसको वशीकरण करके वही निर्गुण ब्रह्म सर्वज्ञ ईश्वर बन जाता है। अर्थात निर्गुण ब्रह्म माया में प्रतिबिंबित होने पर ईश्वर कहलाता है। वेदांत सार में कहा है, एतद उपहितम चैतन्यम सर्वज्ञत्वम सर्वेश्वरत्वम सर्वनियंत्रत्वादि गुणकम अव्यक्तम अंतर्यामी जगत कारणम ईश्वर इति। अर्थात एतद उपहितम कि माया रूपी उपाधि से जब निर्गुण ब्रह्म उपहित हो जाता है, तब वह क्या कहलाता है? सर्वज्ञत्वम।
सर्वज्ञ कहलाता है। सर्वेश्वरत्वम, सर्वेश्वर कहलाता है। सर्वनियंत्रत्वादि गुणकम, समस्त विश्व का नियंता कहा जाता है। और क्या कहलाता है? अंतर्यामी। तो ब्रह्म जो है वो अंतर्यामी, सर्वज्ञ, सर्वेश्वर कब कहा जाता है? जब निर्गुण ब्रह्म ही माया के साथ मिलकर ईश्वर अर्थात सगुण ब्रह्म कहलाता है। इसको हम कहते हैं सगुण ब्रह्म। यहाँ एक जिज्ञासा होती है कि जो निर्गुण ब्रह्म है वह सगुण ब्रह्म के रूप में आता ही क्यों है? निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म के रूप में अभिव्यक्ति ही क्यों होता है? या हम यूँ कह सकते हैं कि प्रभु का अवतार ही क्यों होता है? तो ये जो चीज़ें, इसके लिए अद्वैत वेदांत में दो उत्तर हैं। एक है उपासकों को अनुग्रह प्रदान करने के लिए, अर्थात भक्तों पर कृपा करने के लिए, और दूसरा सृष्टि के लिए। क्योंकि निर्गुण ब्रह्म जो है वो सृष्टि नहीं कर सकता, उसको सृष्टि करने के लिए सगुण ब्रह्म बनना पड़ेगा, उसको ब्रह्मा विष्णु महेश के रूप में आना पड़ेगा निर्गुण ब्रह्म को। सो अकामयत बहुश्याम प्रजा ये तैत्तिरीयोपनिषद में कहा सो अकामयत, उसने कामना की कि मैं अनेक रूपों वाला हो जाऊं, तो सृष्टि के लिए। दूसरा उपासकों को अनुग्रह प्रदान करने के लिए। उपासकों को अनुग्रह, आज हम आपको कहें कि निर्गुण ब्रह्म का ध्यान करो तो आप और हम उसका ध्यान नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वह बहुत दुरूह है। निर्गुण ब्रह्म का ध्यान करना बड़ा दुरूह है, उसकी साधना करना बड़ा दुरूह है, क्योंकि उसके गुणों का, उसके स्वरूप का, उसके कथन का हमारे पास कोई मार्ग नहीं। इसलिए वेदांत सार में कहा है उपासना नाम उपासनानि सगुण ब्रह्म विषय मानस व्यापार रूपाणी, कि उपासना किसको कहते हैं? सगुण ब्रह्म का जो मानस व्यापार है, अर्थात सगुण ब्रह्म का जो मानसिक ध्यान है, उसको हम कहते हैं उपासना। और इस उपासना का प्रयोजन क्या है? उपासना नाम तो चित्त एकाग्र्यम, कि चित्त की एकाग्रता उपासना का उद्देश्य है। जब उपासक उपासना के माध्यम से चित्त की एकाग्रता करता है, तब वह समाधि के बल से उसको जानता हुआ निर्गुण ब्रह्म में ही स्थित हो जाता है। इसीलिए उपासकों को अनुग्रह करने के लिए निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म के रूप में आता है। राम तापिन्योपनिषद में कहा है चिन्मयस्या द्वितीयस्य निष्कलस्या शरीरिणः उपासकानाम कार्यार्थम ब्रह्मणो रूप कल्पना, कि जो चिन्मयस्य अद्वितीयस्य, कि अद्वितीय जो चिन्मय है, अद्वितीय जो ब्रह्म है, वही ब्रह्म क्या करता है? उपासकानाम कार्यार्थम, अर्थात उपासकों को अपना अनुग्रह प्रदान करने के लिए, अपना आशीर्वाद प्रदान करने के लिए, अपनी लीला दिखाने के लिए ब्रह्मणो रूप कल्पना, कि ब्रह्म जो है वो सगुण ब्रह्म के रूप में आता है। कैसे आता है? रामचरितमानसकार कहते हैं जो गुण रहित सगुण सोई कैसे, कि जो निर्गुण ब्रह्म तो गुण रहित है, तो वह सगुण ब्रह्म के रूप में कैसे आता है? जल हिम उपल बिलग नहीं जैसे, कि जिस प्रकार जल जो है, जल तो लिक्विड होता है, जल तो द्रवीभूत होता है, परंतु वही एक निश्चित टेम्परेचर पर जाकर के और बर्फ बन जाता है, हिम बन जाता है।
वही जल जो है वो ओले और पाले के रूप में प्रकट हो जाता है। उसी प्रकार वही निर्गुण ब्रह्म जो है वो अपनी माया उपाधि के माध्यम से, कि काली की उपाधि के माध्यम से रुद्र बनता है, सरस्वती की उपाधि के माध्यम से ब्रह्मा बनता है और लक्ष्मी की उपाधि के माध्यम से विष्णु बन जाता है। तो वही निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म के रूप में आता है, जैसे जल जो है वो बर्फ के रूप में, जल ओले और पाले के रूप में प्रकट होता है, उसी प्रकार निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म के रूप में अभिव्यक्त होता है। अब हमें यह देखना है कि ब्रह्म का प्रतिपादन श्रुतियों में किस प्रकार किया गया है। तो जो ब्रह्म का प्रतिपादन है श्रुतियों में दो विधि के माध्यम से किया गया है। एक है विधि मुख के द्वारा और एक है निषेध मुख के द्वारा। विधि मुख के द्वारा से आशय है कि जब ब्रह्म का कथन उसके स्वरूप निर्धारण में किया जाए कि ब्रह्म का यह स्वरूप है, ब्रह्म का यह स्वरूप है, ब्रह्म का यह स्वरूप है, जब श्रुतियां इस प्रकार कहती है तब हम उसको कहते हैं विधि मुख का उपदेश। आत्मा ब्रह्म का स्वरूप है, आत्मा ज्ञान स्वरूप है, आत्मा आनंद रूप है, आत्मा अखंड है, ब्रह्म परिपूर्ण है, इस प्रकार का जो कथन है इसको हम कहते हैं विधिमुख। सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म, यह तैत्तिरीय उपनिषद की श्रुति है, यह विधि मुख के द्वारा ब्रह्म का कथन है। आनंदो ब्रह्मेति विजानात, कि ब्रह्म को आनंद कहा जाता है, तो यह जो श्रुति बृहदारण्यक उपनिषद की, यह श्रुति विधि मुख के द्वारा है। दूसरा जो है निषेध मुख, अर्थात निषेध मुख के द्वारा भी ब्रह्म का कथन किया जाता है। ब्रह्म यह नहीं है, ब्रह्म यह नहीं है, ब्रह्म यह नहीं है, इस प्रकार का जो कथन है वह निषेध मुख है। आनंद स्वरूप आत्मा कार्य नहीं है, कारण रूप नहीं है, ब्रह्म स्थूल रूप नहीं है, ब्रह्म सूक्ष्म रूप नहीं है। तो ये जो कथन है कि ब्रह्म कार्य नहीं है, ब्रह्म कारण नहीं है, ब्रह्म स्थूल नहीं है, ब्रह्म सूक्ष्म नहीं है, ब्रह्म को देखा नहीं जा सकता, ब्रह्म को जाना नहीं जा सकता, जब श्रुति इस प्रकार कहती है तब कहने का मतलब है कि ब्रह्म का जो व्याख्यान है, ब्रह्म का जो उपदेश है, वो निषेध मुख के द्वारा किया जा रहा है। अशब्दम अस्पर्शम अरूपम अव्ययम, कि जो शब्द से जाना नहीं जा सकता, वाणी से जाना नहीं जा सकता, जिसको स्पर्श नहीं किया जा सकता, जिसका कोई रूप नहीं होता, इस प्रकार का जो कथन है इसको हम कहते हैं निषेध मुख के द्वारा। कठोपनिषद में यह कहा गया है। इसका उपयोग क्या है भाई? विधि मुख का तो हमको पता लग गया कि ब्रह्म का स्वरूप बताने के लिए विधि मुख का कथन है, पर निषेध मुख का कथन क्यों किया जाता है? निषेध मुख का उपयोग भी ब्रह्म के स्वरूप में ही होता है। किस प्रकार? उदाहरण है, जैसे एक बच्चा अपने पिता के साथ मार्ग पर जा रहा है और उसको मार्ग में राजा दिखाई पड़ता है, जिसके साथ मंत्री भी हैं, जिसके साथ सैनिक हैं, जिसके साथ हाथी हैं, जिसके साथ घोड़े हैं, जिसके साथ रथ है। अब बालक पिता से पूछता है, पिताजी इसमें से राजा कौन सा है? तो जो पिता है, वो पहले सीधा यह नहीं बताता कि राजा वह है जिसकी मुकुट लगा हुआ है, क्योंकि मुकुट तो सभी के लगा हुआ है। वह यह भी नहीं कह सकता कि जो रथ पर बैठा है वह राजा है, क्योंकि उस पर तो जो है सारथी भी बैठा हुआ है। इसीलिए वह राजा का ज्ञान कराने के लिए पहले यह कहता है कि जो पैदल चल रहे हैं सैनिक, वह राजा नहीं है। जो इसके पास बैठे हुए मंत्री हैं, वह राजा नहीं है। हाथी राजा नहीं है, अश्व राजा नहीं है, राजा वह है जो सारथी के ऊपर, रथ के ऊपर बैठा हो। तो कहने का आशय क्या है कि यह राजा नहीं है, यह राजा नहीं है, यह राजा नहीं है, रथ राजा नहीं है, सेवक राजा नहीं है, अश्व नहीं है, ये जो नहीं नहीं से जो है, इससे जो शेष बच गया वह राजा है। इस प्रकार निषेध मुख का जो है उससे ब्रह्म का ज्ञान होता है। अब क्या निर्गुण ब्रह्म और सगुण ब्रह्म में भेद है? इस प्रकार का काफी हमारे अंदर एक विचार आ सकता है, या इस प्रकार की जिज्ञासा कई शिक्षार्थियों को हो सकती है कि अभी जो हमको निर्गुण ब्रह्म बताया और सगुण ब्रह्म बताया उसमें भेद तो है कि निर्गुण ब्रह्म गुणरहित है और सगुण ब्रह्म जो है वो गुणयुक्त है, पर क्या दोनों एक हैं? मैत्रायण्य उपनिषद में कहा है ब्रह्म के ही दो रूप हैं, एक रूप मूर्त रूप होता है और दूसरा मूर्त अमूर्त रूप होता है। तो वह जो अमूर्त रूप है वही अमूर्त रूप मूर्त रूप में आता है, वही जो निर्गुण ब्रह्म है वही सगुण ब्रह्म के रूप में आता है। रामचरितमानस में कहा गया है शंभु विरंच विश्व भगवाना उपजही अंश जासु ते जाना, अर्थात परमात्मा के अंश से ही अनेक ब्रह्मा, विष्णु और महेश उत्पन्न होते हैं। जब निराकार परमात्मा अपने अंश से राम, कृष्ण, वामन आदि रूपों को धारण करके प्रकट होते हैं तब वही साकार कहलाते हैं। अर्थात निर्गुण ब्रह्म ही अपनी माया शक्ति के माध्यम से ब्रह्मा, विष्णु और महेश के रूप में सगुण के रूप में प्रकट होते हैं। इसलिए दोनों का अद्वैत वेदांत में भी एक के माना गया है। बस साधक जो है यह एक अवस्था है, साधक की अवस्था है कि वह पहले सगुण का ध्यान करें और जब सगुण का ध्यान करते करते वह मेच्योर हो जाता है, जब वह सगुण का सगुण ब्रह्म का ध्यान करते करते परिपक्व हो जाता है, तब फिर वह निर्गुण ब्रह्म को प्राप्त करता है। इन दोनों की उपासना का उद्देश्य भी अवस्था भेद ही कहा गया है। योग तत्वोपनिषद में कहा गया है कि सगुणम ध्यानमेतत् स्यात् अणिमादि गुणप्रदम निर्गुण ध्यान युक्तस्य समाधिश्च ततो भवेत्। अर्थात सगुणम ध्यानम एतत् स्यात् कि सगुण का जो ध्यान है, अर्थात राम, कृष्ण, शिव, विष्णु, ब्रह्मा इत्यादि के ध्यान से आपको अणिमादि गुणों की प्राप्ति होती है। आठ प्रकार की सिद्धियां कही गई है, अणिमा, महिमा, लघिमा, गरिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित्व और वशित्व। इनकी जो प्राप्ति है वो हमको सगुण ब्रह्म के ध्यान से होती है। और निर्गुण ब्रह्म के ध्यान से क्या होती है? निर्गुण ध्यान युक्त समाधिश्च ततो भवेत्, उससे समाधि होती है।
उससे जीव और ब्रह्म का ऐक्य होता है। इसीलिए सगुण का ध्यान करने से अणिमादि सिद्धियों को प्राप्त करो और उसके पश्चात अगली अवस्था आती है समाधि की, वो निर्गुण के ध्यान से प्राप्त करो। इसीलिए अद्वैत वेदांत में निर्गुण और सगुण दोनों का ऐक्य कहा गया है। इस प्रकार पाठ संख्या 11 में हमने लक्षण को देखा, ब्रह्म का अर्थ देखा, आत्मा का अर्थ देखा, स्वरूप लक्षण और तटस्थ लक्षण का ब्रह्म पर घटित करना देखा। हमने जाना कि निर्गुण ब्रह्म क्या है, हमने जाना कि सगुण ब्रह्म क्या है। क्या निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म है अथवा दोनों में भेद है? और यदि निर्गुण ब्रह्म ही सगुण ब्रह्म के रूप में आता है तो फिर निर्गुण ब्रह्म और सगुण ब्रह्म की उपासनाओं में क्या भेद है? इस प्रकार इस पाठ के माध्यम से हमने ब्रह्म के संपूर्ण स्वरूप का भली प्रकार से सम्यकतया ज्ञान किया। हार्दिक धन्यवाद।